नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. आज है गुरु पूर्णिमा का दिन। आपको आपके गुरुओं को मेरी तरफ से शत शत नमन और इसी प्रकार से आपकी मनोकामनाएं पूरी होती रहें, ईश्वर से मैं यही कामना करता हूँ। आज गुरु पूर्णिमा के दिन पे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को टच करना चाहता हूँ, वो है अर्ली रिटायरमेंट का। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ये टॉपिक फेमस है कि हमको किस एज में रिटायरमेंट करना चाहिए, आ, कितना अर्ली रिटायरमेंट पॉसिबल है और उसके लिए हमें कितना कॉर्पस चाहिए होता है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर इस इम्पॉर्टेंट वीडियो में आपको मिलेंगे। एक फाइनेंशियल मूवमेंट है जिसका नाम है fire. Fire के नाम से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवमेंट चल रहा है, उसका फुल फॉर्म है financial independence retire अर्ली। तो क्या ये पॉसिबल है कि सिर्फ एक एक मूवमेंट चल रहा है, थियरी है, हर एक चीज़ क्लियरली बताई जाएगी कितना कॉर्पस आपके आपके लिए होना चाहिए अगर आप अर्ली रिटायर करना चाहते हैं। So this video is going to be very important. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहें। कुछ एक्स्ट्रा सीखना चाहते हैं you can consider joining as a member, otherwise you can at least subscribe to it to get the early notifications. सबसे पहली बात तो कुछ मिसनॉमर हैं अर्ली रिटायरमेंट को लेकर के, उनके बारे में जान लेते हैं। मिसनॉमर क्या है? अर्ली रिटायरमेंट का मतलब ये नहीं है कि आप इतना ज़्यादा सेव करने लगे, इतने ज़्यादा फ्रूगल लिविंग लाइफस्टाइल जीने लगे कि एक केव में जा कर के आपको बसना पड़ जाए, बिल्कुल दिन, दिन दुनिया से हट करके अपनी लाइफस्टाइल को बिल्कुल ख़त्म करके। इसका मतलब अर्ली रिटायरमेंट नहीं है। गुफा में रहने को अर्ली रिटायरमेंट नहीं कहते हैं, इसको अर्ली रिटायरमेंट की प्लानिंग में शामिल नहीं किया जा सकता। और इसके साथ ही अगर आप सोच रहे हैं कि अर्ली रिटायरमेंट करने के बाद आप अपनी लाइफस्टाइल को इस प्रकार से बना लेंगे, I don't think so. Early retirement का मतलब ये है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। ये पहले अर्ली रिटायरमेंट की पहले की लाइफस्टाइल ये नहीं है और ना ही अर्ली रिटायरमेंट की lifestyle, you know early retirement के बाद की लाइफस्टाइल ये है। और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो ये गलत सोच रहे हैं, तो इसका एक्चुअली में मतलब क्या है, what does early retirement mean? तो अर्ली रिटायरमेंट के कॉन्सेप्ट को समझने से पहले हम लोग को एक बार रिटायरमेंट के कॉन्सेप्ट को समझना चाहिए। भाई रिटायरमेंट का जो कॉन्सेप्ट है 60 इयर्स का, 65 इयर्स का, इसको क्यों रखा गया है आपको मालूम होना चाहिए। पहले के ज़माने में हमारी जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी, मतलब जितना हम लोग जीते थे, वो थी, वो होती थी करीब 58 इयर्स के आसपास। आज से 50 साल पहले हम लोग की जो जनरल एवरेज लाइफस्टाइल होती थी वो होती थी 58। लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे, आजकल जो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो रही है that is 78। तो ये फिगर, ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आराम से पढ़ लीजिएगा। दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप सभी के साथ साथ शेयर करिएगा ताकि उनको भी पता चल सके कि अर्ली रिटायरमेंट का मतलब ये नहीं है कि आपने लाइफ के इस पड़ाव पे ही ब्रेक ले लिया और बाकी इस लाइफ का क्या होगा जो कि आपको आगे भी जीनी है।
तो इस कॉन्सेप्ट से आपको लेसन क्या मिलता है? इस कॉन्सेप्ट से लेसन आपको ये मिलता है कि लाइफ आपकी कितनी लंबी बची है इसकी इंफॉर्मेशन किसी के पास नहीं है। सो आपको उसके लिए प्रिपेयर करना है, अर्ली रिटायरमेंट करने के लिए आपको प्रिपेयर करना है, कितना कॉर्पस चाहिए होगा उसको भी बताऊंगा, इसलिए वीडियो के साथ बने रहें। तो इस कॉर्पस को अचीव करने के लिए क्या करना है, how to achieve this corpus. Simple तीन मेथड्स होते हैं, उनको आपको फॉलो करना है, जो कि आपको हर कोई बताएगा लेकिन उस कैलकुलेशन से नहीं बताएगा जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। पहला काम तो सेविंग, ऑफ कोर्स सेविंग तो करनी ही पड़ेगी तभी पैसा बनेगा। अगर बकेट के टैप को अगर बाल्टी के नीचे छेद कर दोगे और बाल्टी के नीचे से पानी अगर फ्लो आउट करता रह जाएगा, फ्लो आउट करता रह जाएगा तो बकेट कभी भरेगी? कभी भी नहीं भरेगी, वो खाली रहेगी। तो बकेट को भरने के लिए उसके नीचे की टोटी को बंद करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सेव करना पड़ेगा और उसके बाद उसको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा वो भी समझाऊंगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिंग का रूल है फोर परसेंट रूल, और उसको समझा करके आपको बताऊंगा कि आपको अर्ली रिटायरमेंट अगर करना है तो कितना कॉर्पस मेंटेन करने के लिए चलना पड़ेगा। सबसे पहले बात करते हैं सेविंग की, कि भाई सेविंग के लिए कितनी सेविंग होना हमारे लिए ज़रूरी है, how much saving is good saving. तो जैसा कि आपको मैंने बताया कि पहले हम लोग रिटायर करते थे सिक्सटी सिक्सटी फाइव ईयर्स के लिए, तो सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव ईयर्स के लिए अगर आप रिटायर कर रहे हैं और जैसी आपकी लाइफ की रिक्वायरमेंट्स हैं उसके हिसाब से अगर आप टेन टू फिफ्टीन परसेंट की सेविंग हर मंथ कर रहे हैं, विच इज़ एडिक्वेट, बहुत है, काफ़ी है। लेकिन अगर आपको अर्ली रिटायर करना है ऑफकोर्स, तो आपको इस सेविंग के कॉम्पोनेंट को पैड अप करना पड़ेगा। पैड अप करना पड़ेगा मतलब इंक्रीज करना पड़ेगा, उसको बढ़ाना पड़ेगा, इनकम के सोर्सेज भी और सेविंग के सोर्स भी। अब कैसे करेंगे? अपनी लाइफ में सेवेंटी परसेंट सेविंग्स को इनकलकेट करके। तो क्या ये मुश्किल है? बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि इसने इतने अमाउंट को सेव कैसे करेंगे, how will I be able to save this amount? Very simple. सबसे पहला काम जो मैं खुद करता हूँ वही आपको बताता हूँ। भाई जो चीज़ मैं नहीं करता वो मैं कभी किसी सामने वाले को प्रीच नहीं करता हूँ। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, you have to watch out for each morsel. आप जो भी खा रहे हैं उसको वॉच आउट करें, कम से कम बाहर खाएं, कम से बाहर, कम से कम you know junk food खाएं, कम से कम रेस्टोरेंट में खाएं, घर का बना हुआ खाना खाएं, शुद्ध और शाकाहारी। और अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो उतना ही खाएं जितना कि आपकी बॉडी को रिक्वायर्ड है और ना कि अपनी जवान को टेस्ट मिलाने के लिए। उससे आप पैसे तो बचाएंगे ही, प्लस अपनी लाइफस्टाइल को भी बचाएंगे, अपनी हेल्दी लाइफस्टाइल को इंश्योर करेंगे और उससे आप मेडिकल के एक्सपेंस, इंश्योरेंस के एक्सपेंस, उन एडिशनल एक्सपेंसेस से बचेंगे।
नेक्स्ट ऑफ कोर्स दोस्तों, मैं ना तो प्रमोट करता हूँ और ना ही डिस्करेज करता हूँ। समहाउ मैं ज़्यादा एक्सपेंसिव कार्स, एक्सपेंसिव बाइक्स इनके फेम इनके फेवर में नहीं रहता हूँ, बल्कि आपको मालूम होना चाहिए I cycle approximately five kilometres every day. तो पाँच किलोमीटर तो मैं डेली साइकिलिंग करता हूँ। तो इसी कारण this is not my lifestyle, my lifestyle is rather this. So मैं चाहूँगा कि आप लोग भी साइकिलिंग करें, इंपॉर्टेंट जो काम है छोटे मोटे घर के आसपास के, साइकिल उठाएं, साइकिल से जाएं, अपने आप को फिट भी रखें, फ्यूल भी बचाएं और एट द सेम टाइम अपने मेडिकल और जिम के एक्सपेंस से बचें। जनरली आप लोग जंक फूड खाते हैं और उसके बाद कहते हैं मैं फिट नहीं रह पा रही हूँ, मैं फिट नहीं रह पा रहा हूँ, उसके लिए आप जिम ज्वाइन करते हैं। तो ये एक्सपेंस प्लस ये एक्सपेंस, दोनों के दोनों एक्सपेंसेस सिर्फ एक आप अपनी अच्छी फूडिंग हैबिट से कंट्रोल कर सकते हो। तो ये हुआ पहला सेविंग करने का तरीका, जिसमें कि आपको अपने तीन चार कामों को एक साथ फूडिंग हैबिट्स, अपने जिम को कम कट करिए, अपनी इम्पॉर्टेंट जो जहाँ पर आप सेव कर सकते हैं घर के एक्सपेंसेस को, उनको सेव करिए। इन छोटे छोटे एक्सपेंसेस को अगर आप कट करेंगे तो you can reach up to the savings of 50%, जो कि अभी होंगी आपकी 20% के आसपास। तो जैसे ये 50% पहुंचेगा, आप समझ लीजिए आपका सेविंग का कंपोनेंट खत्म हो गया। अब नंबर टू बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पे आते हैं कि इन्वेस्टिंग, कैसे इन्वेस्ट करना है, क्योंकि बैंक्स में अगर आप पैसे रखेंगे तो वो इन्फ्लेशन के साथ उसकी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। तो आपको उसको टाइमली और अच्छी जगह इन्वेस्ट करना है। इन्वेस्टमेंट के लिए मैं आपके लिए वीडियोस डालता रहता हूँ कि आपको इन्वेस्ट कहाँ करना है। अब इन्वेस्टमेंट के लिए आप म्यूचुअल फंड ले सकते हैं, आप डायरेक्ट स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, और अगर आपको इन्वेस्ट करना है ऑफ कोर्स तो सबसे बेस्ट तरीका होता है थ्रू स्टॉक्स, क्योंकि स्टॉक्स अगर आपको अच्छे वैल्यूएशन पे मिल रहे हैं, आपको बहुत रैपिड ग्रोथ देते हैं as less as 15% per year. अगर अच्छे स्टॉक्स हैं तो they can give you approximately 20% returns per year. इस हिसाब से 20% मतलब ऑलमोस्ट क्लोज टू 3-4 इयर्स में आपके मनी को डबल करते हैं और ब्लू चिप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करें। अदरवाइज आप म्यूचुअल फंड के रूट को भी ले सकते हैं। अगर आपने स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है, आपके पास एक डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए। अभी तक नहीं खोला है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, यू कैन ओपन इट. अब आपका दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि ये भाई हो गई सेविंग, ये हो गया इन्वेस्टमेंट। अब ये 4% रूल क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है, स्पेशली अगर आप अर्ली रिटायरमेंट के बारे में सोच रहे हैं। इसको मैं कॉम्प्लेक्स डायग्राम से नहीं समझाऊंगा, मैं आपको समझाऊंगा सिंपल तरीके से। 4% रूल, रूल का सिंपल मतलब ये है कि it simply means if you spend only 4% of your savings every year, your savings will never end. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपके पास 1 करोड़ रुपए हैं, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, ये भी बताऊंगा कैसे बनेगा, तो आप इससे 4% हर साल यूज़ करते हैं, मतलब 4 लाख रुपए अगर आप इसे हर साल यूज़, यूज़ करते हैं, 4 lakh from that one corpus, और अगर आप 1 करोड़ को आप इन्वेस्टेड रहने देते हैं और उससे 4 लाख हर साल निकालते रहते हैं, तो ये 1 करोड़ कभी भी ख़त्म नहीं होगा। इसे बोलते हैं 4% रूल।
तो ये तो आपको समझ में आ गया कि भाई अगर मेरी जो कॉर्पस है उससे मैं फोर परसेंट हर साल निकाल के खर्च करूंगा और अपने आप को सिर्फ फोर परसेंट में रिस्ट्रिक्ट रखूंगा तो मेरा कॉर्पस कभी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन अब बात आती है कि वो कॉर्पस कितना बड़ा होना चाहिए। सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यही है कि मेरा रिटायरमेंट कॉर्पस कितना बड़ा होना चाहिए। तो वो निकलेगा आपकी लाइफ स्टाइल के हिसाब से, आपके क्या खर्चे रहते हैं, आपके क्या एक्सपेंसेस हैं, आपके क्या बिल्स हैं। मैं एक एवरेज हाउस होल्ड के बारे में बात कर रहा हूँ। भाई एवरेज हाउस होल्ड की जो इनकम होती है around fifty to sixty thousand rupees per month की है, जिसमें मियाँ बीवी दोनों आ, कमाते हैं। अगर वो कमाते हैं, अगर single family member owner earner भी है तो अप्रॉक्सीमेटली सिक्स लैक्स पर ईयर की एवरेज इनकम आप पा सकते हैं, which is close to fifty thousand rupees per month. और अगर आप उससे अगर आप एक्स्ट्रा एक्सपेंड करते हैं, मैं तो मान के चल रहा हूँ कि आप फ्रूगल स्पेंडिंग करेंगे, लेकिन फिर भी आपका खर्चा अगर थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड के बीच में रहता है तो आप अप्रॉक्सीमेटली फोर लाख एक्सपेंस लेकर के हर साल का चल सकते हैं, जो कि हुआ करीब thirty five thousand rupees per month. तो आप कितना आपको एक कॉर्पस चाहिए, मैंने आपको क्या बताया, फोर परसेंट के हिसाब से ट्वेंटी फाइव टाइम्स आपको इसका पैसा चाहिए। तो चार लाख रुपए आपका एक साल का खर्चा है, तो इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो बेसिकली ये, ये जो मैं आपको चार्ट दिखा रहा था ये वही बता रहा है, रूल ऑफ ट्वेंटी फाइव या रूल ऑफ फोर परसेंट, मतलब आपका जितना एक साल का खर्चा है उतना इंटू ट्वेंटी फाइव आपका कॉर्पस होना चाहिए as on date that is today. तो अगर आपका खर्चा चार लाख रुपए एक साल का है, आपका पर्सनल खर्चा, that means you and your family, तो आपके पास आज की तारीख में एक करोड़ रुपए होना चाहिए अगर आप आज रिटायर कर रहे हैं। अगर आप दस साल बाद कर रहे हैं तो दस साल बाद आपका क्या एनुअल एक्सपेंस है उसके हिसाब से इंटू ट्वेंटी फाइव कर देंगे, उतना आपका कॉर्पस होना चाहिए फॉर रिटायरमेंट। अगर आप जितना you know अब जितना भी आपका खर्चा है उसके हिसाब से आपको अपने कॉर्पस को तैयार करना है। और जिस दिन आप रिटायर करते हैं उस दिन आपको इस पूरे के पूरे कॉर्पस को इन्वेस्ट कर देना है। इन्वेस्ट कर देंगे, आपको ज़बरदस्त अर्निंग और रिटर्न्स मिलेंगे। अर्निंग और रिटर्न्स के लिए आपको मैंने बताया है compound interest is the eighth wonder of the world. ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, आपको अभी एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ। तो जैसा कि मैंने एग्जाम्पल पे लिया कि आपकी इनकम है सिक्स लाख रुपीस, आप स्पेंड कर देते हो फोर लाख रुपीस और आपके पास बचते हैं साल के दो लाख रुपए के आसपास, जो कि close to fifteen thousand rupees per month हो गया। फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ को अगर आप सेव करते हैं सेव करते हैं तो कितने दिनों में आपका रिटायरमेंट कॉर्पस बन जाएगा, तो एक बार हम देखते हैं। फिर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ को फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ को अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपकी सेविंग हर महीने अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ बन के आएगी। फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ को अगर आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं तो बहुत जल्दी ग्रोथ होती है, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि आपने म्यूचुअल फंड में लगाया है, इंडेक्स फंड में लगाया है, जिसमें कि दस से बारह परसेंट के ही रिटर्न मिलते हैं, और उसमें भी मैंने दस परसेंट के एक वो रिजल्ट, वो रिटर्न्स लिए हैं जो कि एक्सपेक्टेड हैं। उनको अगर आप सिक्सटीन ईयर्स के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब आज अगर आप ट्वेंटी वन ईयर्स के हैं या फिर ट्वेंटी फाइव ईयर्स के हैं, सिक्सटीन ईयर्स के बाद दैट इज़ फोर्टी वन ईयर्स के बाद में इकतालीस साल की उम्र में दस परसेंट के रिटर्न्स के साथ सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके, ओनली फिफ्टीन थाउजेंड, ओनली टेन परसेंट रिटर्न्स, और सोलह साल के इन्वेस्टमेंट के बाद जिसमें कि आपने टॉप अप हर साल सिर्फ पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा टॉप अप करते चले जाते हैं, तो आप जान करके हैरान रह जाएंगे कि ये पंद्रह हज़ार रुपये बन जाएंगे सोलह साल बाद एक करोड़ दस लाख। So this is power of compounding, this is power of saving, this is power of investment कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ भी सोलह साल के बाद में एक करोड़ दस लाख रुपए बन सकते हैं। So you have to keep this at the back of your mind कि आपको रिटायर करना है, आपको एक करोड़ दस लाख रुपए का कॉर्पस चाहिए, तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ हर मंथ इन्वेस्ट करने पड़ेंगे for, at least for sixteen years. तो जैसा कि आइंस्टीन साहब ने बोला है कि compound interest is the eighth wonder of the world, जिसको पता है वो अर्न करता है और जिसको नहीं पता वो पे करता है। तो अब आपको सोचना है कि आपको अर्न करना है या फिर पे करना है, और मुझे कमेंट सेक्शन में पक्का बताइएगा कि आपका फेवरेट स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड या पीएफ, कौन सा ऐसा इन्वेस्टमेंट एसेट है जो कि आपको पसंद है और आपका अर्ली रिटायरमेंट में आपके क्या पर्सनल व्यूज़ हैं। इसको एक अच्छा डिस्कशन फोरम बनाते हैं। लेट्स डिस्कस कि what do you expect of early retirement, आपके हिसाब से अर्ली रिटायरमेंट का कॉर्पस कितना होना चाहिए, आपके हिसाब से अर्ली रिटायरमेंट की एज क्या होनी चाहिए, और let me know in the comment section so that we can discuss, and please do share it with your friends also, ताकि उनको भी पता चल सके कि रिटायरमेंट की कॉर्पस को कैसे कैलकुलेट करना है और रिटायरमेंट का कॉन्सेप्ट एक्चुअली में है क्या। Thank you so much for giving your precious time. Wish you all a very very Guru Purnima once again. May God bless you all. Bye bye for now.